So what is up guys, welcome back to episode number two of Cover Stories Explained. और आज हम लोग बात कर रहे हैं कवर स्टोरी सिक्स के बारे में, यानी कि Ace की कवर स्टोरी के बारे में। So now without any further ado let's start the video. तो मांगा के स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं कि ग्रैंड लाइन के किसी आइलैंड में Ace को कोई रेस्टोरेंट का शेफ दौड़ा रहा होता है क्योंकि उसने खाना खाकर पैसे नहीं भरे थे। एंड जब वो उससे काफ़ी दूर निकल जाता है तो वो अपना वापस से सर्च स्टार्ट करता है, यानी कि वो ब्लैक बियर्ड के बारे में लोगों से पूछने लगता है। और काफ़ी पूछताछ करने के बाद उसे एक डॉक्टर ब्लैक बियर्ड के बारे में पता चलता है और वो उसको ढूंढ भी लेता है। लेकिन जब वो उसको पीछे से देखता है तो हाँ, वो बिल्कुल ब्लैक बियर्ड की तरह ही लग रहा होता है और इसीलिए वो उसको एक लात मारता है, लेकिन वो निकलता है कोई और। एंड इसी वजह से जो वहाँ के विलेजर्स थे वो लोग काफ़ी गुस्सा हो जाते हैं और Ace को लिटरली लात मारकर पानी में फेंक देते हैं, यानी कि रिवर में फेंक देते हैं। अब आगे बढ़ने से पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि ये कौन सा आइलैंड है। वैसे तो मांगा में ये कहीं भी नहीं बताया है कि ये कौन सा आइलैंड है और ना ही आइलैंड के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, पर मुझे पता है ये कौन सा आइलैंड है। क्यों? क्योंकि मेरी बात ओडा से होते रहती है। हाँ, हम लोग साथ में चाय वाय भी पीते हैं, वो बात कभी और करेंगे। तो उन्होंने मुझे बताया कि इस आइलैंड का नाम है लुलुइसा किंगडम और काफ़ी टाइम पहले इस आइलैंड के पास ही एक जी टू यानी कि एक मरीन बेस हुआ करता था और इसी आइलैंड से वो लोग अपना सप्लाईज यानी कि पानी और खाना वगैरह लाते थे और इसी वजह से ये आइलैंड एक तरीके से प्रोटेक्टेड था। पर अब वो ऑफिस कहीं और शिफ्ट हो गया है और ये आइलैंड के रिश्ते में अब मरीन से नहीं पड़ती है। और फिर बाद में जाकर यहाँ पर पीच बियर्ड पायरेट्स अटैक कर देती है। हालांकि रिवॉल्यूशनरी आर्मी वहाँ के सिटीजन्स को आकर बाद में बचा लेती है। तो अब चलो वापस स्टोरी में आते हैं। जब विलेजर्स Ace को लात मारकर नदी में गिरा देते हैं, so being a devil fruit user Ace को तो तैरना नहीं आता था, तो इसलिए वो डूबने लगता है। पर फिर एक मोडा नाम की लड़की उसे बचाती है और उसे अपने घर ले जाती है। और जब Ace को होश आता है तो वह उसे अपना दूध, मेरा मतलब गाय का दूध ऑफर करती है एंड फिर वह उससे एक हेल्प भी मांगती है। मोडा कहती है कि Ace को ये लेटर एक मरीन के ऑफिस तक पहुंचाना होगा जो कि यहीं पास में ही है। एंड Ace मना नहीं कर सकता था क्योंकि उसने उसकी जान बचाई है ऑफ कोर्स, तो इसीलिए Ace राज़ी हो जाता है और वो चला जाता है मरीन ऑफिस। मरीन बेस पहुंचते ही Ace एक मरीन को पकड़कर उसका धुलाई लगा देता है और उसके आउटफिट्स चुरा कर पहन लेता है। जिसके बाद Ace अपने आप को एक रेस्टोरेंट टाइप जगह पे पाता है जहां पर बेसिकली मुफ्त का खाना मिल रहा होता है, तो Ace भी वहां पर खाना खाने लगता है। और इसी दौरान वह किसी को सुनता है कि वह वाइट बियर्ड के बारे में बुराई कर रहा था Ace के सामने। मतलब किसी को पता नहीं था कि वहाँ पे Ace बैठा हुआ है, पर Ace वहाँ पे बैठा हुआ था, तो वो उस मरीन का गंदा वाला पिटाई करता है, जिसकी वजह से Ace का आइडेंटिटी सबके सामने रिवील हो जाता है एंड सारे के सारे मरीन्स उसको चेस करने लगते हैं।
And in the mean time base में कहीं पे एक मीटिंग चल रही होती है जहाँ पे वाइस एडमिरल कॉमिल चाय वाय मेरा मतलब कॉफ़ी पी रहा होता है, पर अनफॉर्चुनेटली वो कॉफ़ी काफ़ी कड़वी निकलती है और उसे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है। आगे हमें यह दिखाया जाता है कि उस मरीन बेस में एक मरीन का स्काउट शिप पहुंचता है, पर फिर अचानक से उस शिप में आग लग जाता है किसी पायलट की वजह से। क्या ये एस का काम था? पता नहीं, यहाँ पे मेंशन नहीं किया। पर यहाँ पे जो मरीन्स थी वो काफ़ी डरी हुई होती है। क्यों? क्योंकि इस शिप पे बिल्कुल टॉप सीक्रेट्स डॉक्यूमेंट रखे हुए थे जो कि जलने वाले थे। और इसी दौरान उनमें से एक मरीन उस शिप की तरफ कूद जाता है और ये पता चलता है कि वह मरीन और कोई नहीं बल्कि एस है। तो वो वहां पहुंचकर उन टॉप सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स को लेकर आ जाता है और एक अनकॉन्शियस मरीन को भी बचा लेता है। पर ऐसा करने की वजह से सबको पता चल जाता है कि यह बंदा एस है और सब उसको वापस से चेस करने लगते हैं। पर एस इस बार भागता नहीं है बल्कि वो उनके अटैक्स को आराम से डॉज कर लेता है, क्योंकि ऑफ कोर्स वो एक लोगिया यूज़र है। एंड वो जाने से पहले कॉमिल को अपना लेटर दे देता है। एंड अब फाइनली हमें यह पता चलेगा कि उस लेटर में क्या लिखा हुआ था। थोड़ा सा सस्पेंस क्रिएट करते हैं। तो आखिर उस लेटर में ऐसा क्या था कि एस अपनी जान की बाजी लगाकर मरीन बेस में घुस जाता है उस लेटर को डिलीवर करने के लिए। आखिर उस लेटर में ऐसा क्या था? क्या वो एक लव लेटर था या फिर हमारे कॉमिल के लिए कुछ बहुत ही स्पेशल था या फिर कुछ और? जानने के लिए बने रहें इस वीडियो के साथ, क्योंकि अभी हम लोग को पता चलने वाला है कि इस लेटर में क्या था। तो मोडा ने उसमें लिखा था कि प्लीज मेरा दूध खरीद लो। फक, गाय का गाय का दूध खरीद लो। और यार सिर्फ इसके लिए सिर्फ इसके लिए लेटर भेजा था क्या? क्या इसने बताया नहीं था कि वो एक पायरेट है और मरीज उसे पकड़ कर मारेगी? हालांकि उसका उल्टा हो गया, लेकिन तब भी यार सिर्फ इसके लिए। तो अगले दिन एक मरीन शिप मोडा के घर के पास पहुंचती है उसका गाय का दूध लेने के लिए। एंड ये रिवील किया जाता है कि उस शिप में जो कुक्स थे वो लोग निकलते हैं मोडा के parents. And now it makes sense, क्योंकि मोडा के पेरेंट्स मरीन शिप में रहते थे, यानी कि वो कुक्स थे वहाँ के, तो इसी वजह से वो मोडा से दूर रहते थे एंड वो उससे नहीं मिल पाते थे। पर अब इस दूध की वजह से, यानी दूध लेने की वजह से उन्हें बार बार यहाँ पे आना पड़ेगा एंड मोडा उनसे मिलती रहेगी। और यहाँ पर एक और चीज़ हुआ कि उस कॉफ़ी का टेस्ट भी अचानक से अच्छा हो जाता है, शायद उस दूध की वजह से, अगर ये ऑब्वियस नहीं है तो। बस यहाँ पर एक इंसान के साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं हुआ, वह था पॉडकास्ट डी एस। उसका सिर्फ यहाँ पर वक्त बर्बाद हुआ और अब वो वापस निकल चुका है ब्लैक बियर्ड को खोजने के लिए। Good luck Ace, black beard को अच्छे से पीटना। तो यार मुझे यह बताओ कि मैं कवर स्टोरीज को कंटिन्यू रखूं या फिर छोड़ दूं। एंड यार अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, अगर नहीं पसंद आई हो तो डिसलाइक कर सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना वन पीस रिलेटेड कंटेंट के लिए। See you on the next video.